Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी फिश फ्राई बनाने का एकदम नया, अलग और बहुत ही आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ, जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में इस तरीके से फिश फ्राई आपने पहले कभी नहीं बनाकर खाया होगा। इस नए तरीके से, नए टेस्ट में जिनको भी फिश फ्राई एक बार बनाकर खिला देंगे ना, सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे। बिना किसी नॉनस्टिक बर्तन के नॉर्मल कढ़ाई में हम लोग फ़िश को फ्राई करेंगे और आपकी एक भी फ़िश के पीसेस ना तो कढ़ाई में चिपकेंगे और ना ही टूटेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिए। अगर फिश फ्राई बनाने का तरीका मेरा थोड़ा सा भी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने यहाँ पे एक किलो रोहू फ़िश लिया है। फ़िश को मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। आप चाहे तो रोहू फ़िश के जगह पर कोई भी फ़िश ले सकते हैं, जैसे पॉम्फ्रेट, कतला या फिर सुरमई। जो भी फ़िश खाना आपको पसंद हो वो ले लीजिएगा। तो चलिए अब हम इनको मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, चार से पाँच कुटी हुई हरी मिर्च। इसमें हरी मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटा चम्मच बेसन, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसमें हरा धनिया का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस। इससे हमारा जो फिश फ्राई बनेगा बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और बहुत ही ज़्यादा चटपटा। और अब हम लास्ट में इसमें डाल देंगे दो चम्मच सरसों का तेल। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से बढ़िया से हर एक मछली के पीसेस पर मसालों को अच्छे से लगा लीजिए, ताकि इन पर मसालों की बहुत ही बढ़िया सी कोटिंग हो जाए। तो इसमें पानी वगैरह डालने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसमें पानी का एक बूंद भी इस्तेमाल नहीं करना है। सरसों के तेल और नींबू के रस से ही बहुत ही बढ़िया से मसालों की कोटिंग हो जाती है हर एक मछली के पीसेज पर। तो बिल्कुल भी इसमें पानी का इस्तेमाल ना करें। फ्रेंड्स, मछली धुलते समय एक बात का ध्यान जरूर रखिएगा, जब भी आप मछली को धुले ना तो धुलने के बाद बर्तन को थोड़ा टेढ़ा करके रख दीजिएगा, ताकि जो भी इनमें एक्स्ट्रा पानी आया हो साइड में आ जाए और उस पानी को आप हटा सकें। तो मछली बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं होना चाहिए। अगर थोड़ा बहुत भी इसमें पानी रहेगा ना तो मसाले अच्छे से चिपकेंगे नहीं मछली के ऊपर, बहने लगेंगे। तो इसलिए मछली बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी मसालों को अच्छे से मिला लिए। अब हम इनको ढक करके 15 से 20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। उसके बाद हम इनको फ्राई करेंगे। तो 15 से 20 मिनट हो गया मुझे फ़िश को रखे हुए मैरिनेशन के लिए। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो पहले मैं देखिए कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दी हूँ और तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके मैरिनेट किए हुए फ़िश डालेंगे। एक बार में जितना आए उतना ही डालें, कुछ स्पेस खाली रखें ताकि मछली दूसरी तरफ पलटने में हमें सुविधा होगी। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इनको एक तरफ से तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि नीचे की मछली गोल्डन ब्राउन ना दिखने लगे।
तुरंत से उलट पलट करना स्टार्ट ना कर दे, नहीं तो मछली टूट जाएगी और कढ़ाई में चिपक जाएगी। तो जब तक नीचे की मछली गोल्डन ब्राउन ना दिखने लगे तब तक हम इनको पलटेंगे नहीं, ऐसे ही एक तरफ से फ्राई होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ से मछली फ्राई हो गई है। आप देख सकते हैं मछली नीचे की गोल्डन ब्राउन दिख रही है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम एक मिनट तक एकदम लो पे रखेंगे और उसके बाद इनको ऐसे दूसरी तरफ पलटेंगे। तो ऐसा करने से क्या होता है, जब हम एक मिनट तक लो फ्लेम पर ऐसे ही रहने देते हैं तो तेल जो है हल्का सा ठंडा पड़ जाता है और हमारी मछली पहले से ही बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो जाती है, तो वो क्रिस्प हो जाती है। तो इसलिए कढ़ाई में चिपकती नहीं और टूटती भी नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं बहुत ईजिली इनको दूसरी तरफ पलट ली और कढ़ाई में बिल्कुल भी मछली चिपकी नहीं और टूटी भी नहीं। तो इनको दूसरी तरफ पलटने के बाद गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको दूसरी तरफ से तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि दूसरी तरफ से भी मछली बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड, दूसरी तरफ से भी मछली बहुत ही बढ़िया फ्राई हो गई है। अब हम गैस का फ्लेम फिर से इस टाइम एकदम लो कर देंगे ताकि तेल हल्का सा ठंडा पड़ जाए, जिसके कारण मछली चिपकेगी नहीं कढ़ाई में और टूटेगी भी नहीं। तो एक मिनट हो गए मुझे इनको दूसरी तरफ से भी लो फ्लेम पर रखे हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, देख रहे हैं कितना ईजिली ये छूट जा रहे हैं, बिल्कुल भी कढ़ाई में चिपक नहीं रहे हैं और टूट भी नहीं रहे हैं, देख रहे हैं ना। तो इस ट्रिक को फॉलो करके आप बहुत ही ईजिली नॉर्मल कढ़ाई में ही मछली को फ्राई कर सकते हैं और आपकी एक भी फिश के पीस ना तो टूटेंगे और ना ही कढ़ाई में चिपकेंगे। तो चलिए अब हम इनको निकाल करके एक अलग बर्तन में रख लेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक बात याद दिला देती हूँ फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपीज आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं मुझे कि रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरीके से सभी फिश को फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर टेस्टी, सुपर क्रिस्पी और बहुत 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 ही चटपटी फिश फ्राई, एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में, बिना किसी नॉन स्टिक बर्तन के, बिना झंझट के नॉर्मल कढ़ाई में हम लोग फिश को फ्राई किए। और आप देख सकते हैं एक भी फिश के पीस ना तो टूटे हैं और ना ही कढ़ाई में चिपके हैं और देखने में लग रहे हैं ना बहुत ही टेम्पटिंग। यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में ये सुपर डिलीशियस लगते हैं। इस तरीके से फिश फ्राई जिनको भी बनाकर खिला देंगे ना, सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।